So hello and welcome back to the another video, my name is Jimmy और आप देख रहे हैं TOCXIC MARVEL YouTube channel. तो यार Thor 4 का ट्रेलर तो कब का आ चुका है, लेकिन हम बहुत लेट हो गए, तो इसलिए और ज़्यादा लेट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो ट्रेलर शुरू होता है उसी मेडिटेशन वाले सीन से, मतलब उसी जगह से जो हमने टीजर में भी देखी थी, और इसी जगह गौर इन एलियन को कहानी सुना रहा होता है। अब बहुत लोगों को ये नहीं पता होगा कि जिन्हें मैं एलियन बोल रहा हूँ ये असल में है कौन, तो इसीलिए मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। तो यार ये एक एंडीगार्ड प्लेनेट है जिसमें नीले कलर के जीव पाए जाते हैं। अब comics में ऐसा हुआ था कि इस प्लेनेट के गॉड्स को गोर ने मार दिया था, और फिर थोर यहाँ आता है बारिश लेकर, क्योंकि वो गॉड ऑफ थंडर है। तो हाँ, शायद मूवी में भी ऐसा ही होगा, तभी तो ये थोर की कहानी इतने इंटरेस्ट के साथ सुन रहे हैं। फिर अगले शॉट में हमें न्यू एसगार्ड बताया जाता है जो कि काफी अपग्रेड हो चुका है वेलकरी के राज में। और फिर अगले शॉट में थोर अपने कॉस्ट्यूम चेंज कर लेता है स्टॉर्म ब्रेकर की मदद से। और यार प्रोबेबली ये जो जगह है वो पक्का सकारी होगी, मतलब वही होता है इतना कूड़ा कचरा फालतू की जो भी है। और उसी सीन में हमें दो बकरे भी दिखाए जाते हैं जो कि comics से ही उठाए गए हैं। तो comics में इनके नाम होते हैं टूट ग्रैंडर और टूट नशर। और उसके बाद आता है एक फाइट सीन जिसमें फाइट चल रही थी थॉर्स वर्सेस कोई अजीब से जीव जंतु, और वो म्योनेर वाला सीन। और उस सीन को देखने के बाद काफी सारे फैंस कंफ्यूज हो चुके हैं कि म्योनेर थोर के हाथ में आया क्यों नहीं, क्या थोर अनवर्दी है? पर ऐसा नहीं है, बल्कि ऐसा होगा कि थोर स्टॉर्म ब्रेकर को बुला रहा होगा तभी म्योनेर आ जाता है। वैसे इसकी थ्योरी काफी बड़ी है, अगर आपको चाहिए तो आप comment में बता सकते हैं, मैं आपको दे दूंगा वीडियो बनाकर। तो उसके बाद हमें हेलमेट दिखता है, और यार इस हेलमेट में थोर को देखकर ये थोर कम और पावर रेंजर्स ज्यादा लग रहा है, मतलब कि सूट को कॉमिक एक्यूरेट करने के चक्कर में इन्होंने बवासीर बना दी है। खैर छोड़ो। हाँ तो उसके बाद आता है ये वाला सीन जिसे सबने तो बता ही दिया है, पर मैं भी बता देता हूँ कि ये सीन हमारे शाहरुख खान से कॉपी किया गया है।
Eight years, seven months and six days, give or take.
पंद्रह साल चार महीने दस दिन।
हाँ तो इस सीन में थोर और जेन की बात सुनकर पता लग रहा है कि जेन भी पाँच साल के लिए गायब हो गई थी थैनोस की स्नैप की वजह से, क्योंकि जेन तीन चार साल बोल रही है और वहीं थोर आठ साल, तो यार इतना बड़ा गैप तो नहीं हो सकता ना। फिर हमें ज्यूस का प्लेनेट दिखता है जहां Mayty thor, थोर, कोर और वेलकनी चारों साथ में है। फिर हमें दिखता है गोर का फाइनल लुक, वो भी नेक्रोसोड के साथ। अब पता नहीं ये नेक्रोसोड है या नहीं, पर हाँ एक सोड है तो मैंने ऐसे ही बता दिया क्योंकि कॉमिक में भी इसके पास नेक्रोसोड ही थी। पर यार सच बोलूं तो मुझे ये सीन बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, क्योंकि नेक्रोसोड जो है वो comics में गोर के अंदर से निकलती थी और वही उसकी पावर भी थी। और हाँ इसका लुक मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा। हाँ कॉमिक एक्यूरेट तो नहीं है, पर हाँ ब्लैक एंड व्हाइट का काफी जबरदस्त कॉम्बिनेशन करा है। इस कॉम्बिनेशन ने इस कैरेक्टर में और जान फूंक दी। हाँ और जो इस सीन में ये पीछे ब्लैक ब्लैक है काफी हद तक सिम्बियोट जैसा लगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें सिम्बियोट कैसे आ सकता है, तो, तो गोर को जो उसकी पावर मिली थी वो गॉड ऑफ सिम्बियोट्स यानी कि नल से ही मिली थी। और ये सब मैंने इसके ओरिजिन में बता रखा है, अगर आप चाहते हैं तो आप ये वीडियो जाकर देख सकते हो, और अगर आप ये वीडियो देख लेते हो तो आपको मूवी कुछ ज्यादा ही अच्छी लगेगी। हाँ तो अगले सीन में Mayty thor लड़ रही होती है ज्यूस की आर्मी से, और उस सीन को देखकर हमें पता चलता है कि म्योनेर अभी जुड़ा नहीं है, वो अपनी मर्जी से अभी भी अलग अलग जा सकता है, वो बस ऐसे ही चिपका हुआ है। फिर हमें गौर दिखाया जाता है स्वॉर्ड की मदद से किसी प्लेनेट को डिस्ट्रॉय करता हुआ। फिर हमें कुछ और शॉट दिखाए जाते हैं जो कि है ब्लैक एंड व्हाइट में। और वैसे ब्लैक एंड व्हाइट की बात है तो ये हम पहली बार नहीं देखेंगे, ये हम पहले भी देख चुके हैं Spiderman into the Spider Verse में, इसे देखा ही होगा। हाँ अब इसका कोई कनेक्शन तो नहीं है, पर हाँ मुझे ऐसे याद आ गया तो मैंने बता दिया, क्योंकि इस फाइट सीन में सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट है, थोर, Mayty thor और वेलकरी को छोड़कर। फिर आता है ये सीन जिसमें हमें कुछ स्टेचूज दिखाए गए हैं, जिसमें पहला तो ये वल्चर है जिसे हमने what if series में देखा ही है, और ये शायद लेडी डेथ है जो कि थेनोस की लव इंटरेस्ट है और इसे इंप्रेस करने के चक्कर में थेनोस ने अपना ही घर उजाड़ दिया था। और ये वाली मूर्ति है लिविंग ट्रिब्यूनल की, नाम सही नहीं है देख लो, जो कि हमें सबसे पहले लोकी सीरीज में बताया गया और उसके बाद डॉक्टर स्ट्रेंज 2 में भी इसका एक ईस्टर एग था और इनके बारे में मुझे नहीं पता। और फिर आता है एक फनी सीन जो कि मार्वल की आदत है हर ट्रेलर का लास्ट में देने की। और यार इस सीन में कुछ ज्यादा ही ओवर हो गया, मतलब इतना भी दमदार नहीं होगा हथौड़ा, लड़कियां तो छोड़ो लड़के भी बेहोश होने लगे। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।